हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है यूपी पीसीएस प्री 2018 के practice सेट के पैंतीसवें भाग में। हम लोग कुछ व्यक्ति विशेष के बारे में पढ़ रहे थे, कुछ स्थान विशेष का भी चर्चा किया हम लोगों ने। आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने इसके पहले वाले वीडियो में देखा कि जस्टिस आदर्श कुमार गोयल जी को एनजीटी का चेयरमैन बनाया गया है, तो वो इस पद पर पाँच साल तक बने रहेंगे दोस्तों। 9 जुलाई 2018 को उनको जो है एनजीटी का चेयरमैन बनाया गया। अगला है दोस्तों टॉमी थॉमस। टॉमी थॉमस का नाम याद रखिएगा दोस्तों, यह मलेशिया के अटॉर्नी जनरल नियुक्त हुए हैं। और याद रखिएगा टॉमी थॉमस जो है एक सुप्रसिद्ध वकील हैं और ये भारतीय मूल के हैं और संवैधानिक कानूनों के ये विशेषज्ञ माने जाते हैं दोस्तों, तो इनका याद रखिएगा। दिव्या सूर्यदेवरा का भी नाम याद रखिएगा दोस्तों, यह जो अमेरिकी ऑटोमोबाइल्स कंपनी है जनरल मोटर्स, याद रखिए दोस्तों, जनरल मोटर को जो है फॉर्चून की जो 500 500 कंपनियों, जो शीर्ष 500 कंपनियों का के नाम जो है दिए गए हैं, सूची दी गई है, उसमें जनरल मोटर्स का नाम अंडर टेंथ रैंकिंग में है दोस्तों, तो ये याद रखिएगा। और उसी की ये जो है, जो है वो सी एफ ओ नियुक्त हुई हैं दोस्तों, यानी सी एफ ओ का मतलब हुआ चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जो है दोस्तों, ये नियुक्त हुई हैं, इनका नाम याद रखिएगा। और यह भारतीय मूल की जो है हैं, ये साथ में याद रखिएगा कि भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं और पहली महिला सीएफओ हैं इस कंपनी की, यानी जनरल मोटर्स की ये पहली महिला सीएफओ बनी हुई हैं। ये इस कंपनी में 2015 से इस कंपनी में शामिल हुई दोस्तों, और वे चक स्टीवेंस का स्थान लेंगी। अगला है सुधा बालकृष्णन। सुधा बालकृष्णन याद रखिएगा दोस्तों, यह आरबीआई के का, यह आरबीआई की पहली मुख्य वित्तीय अधिकारी जो है वो बनी है दोस्तों। इनका जो रैंक होगा वो कार्यकारी निदेशक का होगा दोस्तों, और यह ये जो है बारहवें कार्यकारी निदेशक के रूप में हैं, यानी इसके पहले आरबीआई के ग्यारह कार्यकारी निदेशक हो चुके हैं, इनका जो बारहवें कार्यकारी निदेशक ये हैं दोस्तों। याद रखिएगा यह किससे रिलेटेड थी, यह इससे पहले जो है नेशनल सिक्योरिटीज़ डिपॉजिटरी लिमिटेड यानी NSDL, national securities depository limited की ये उपाध्यक्ष थी। अब ये जो है वो बारहवीं कार्यकारी निदेशक हैं, या कह सकते हैं कि यह आरबीआई में जो है वो सीएफओ हैं, याद रखिएगा, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। अगला है रजत शर्मा। तो रजत शर्मा का नाम याद रखिए, आप सब लोग जानते हैं रजत शर्मा का। आप आपकी अदालत जो है इसका, इनका जो है परम काफ़ी प्रचलित जो है प्रोग्राम था, टीवी प्रोग्राम था दोस्तों। और यह काफ़ी जो है वरिष्ठ टीवी पत्रकार हैं और इन्होंने डीडीसीए के, के का अध्यक्ष इनको निर्वाचित किया गया दोस्तों। इन्होंने अपने अपने विपक्षी यानी मदन लाल जी को 517 वोटों से हरा करके यह डीडीसीए के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं दोस्तों। तो याद रखिए डीडीसीए का मतलब हुआ दिल्ली डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन, याद रखिएगा इसको। अगला है एस रमेश। एस रमेश जो है दोस्तों, यह भारतीय राजस्व सेवा के 1981 बैच के अधिकारी हैं, जो केंद्रीय अप्रत्यक्ष एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष, नया अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं दोस्तों। तो एस रमेश का नाम याद रखिएगा, यह भारतीय राजस्व अधिकारी हैं, 1981 बैच के अधिकारी हैं दोस्तों। और इनका जो है जो है ये अप्रत्यक्ष, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के ये नया अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं, नियुक्त हुए हैं, सॉरी नियुक्त हुए हैं। अगला है सुभाष चंद्र खूटिया। हम लोगों ने इनका नाम बता दिया दोस्तों, ये पिछले वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे। ये I R D A I यानी insurance regulatory development authority of India के ये नए अध्यक्ष बने हैं दोस्तों, याद रखिएगा। इनका कार्यकाल जो है दोस्तों वो तीन वर्ष का होगा और पैंसठ वर्ष तक, अगर पैंसठ वर्ष से पहले, तीन वर्ष से पहले ये पैंसठ वर्ष के हो जाते हैं तो उनको सेवानिवृत्त होना पड़ेगा दोस्तों। अगला है विश्वास पटेल। ये याद रखिएगा दोस्तों, ये भारतीय भुगतान परिषद, ये भारतीय भुगतान परिषद के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं और भारतीय यह स्थान लेंगे नवीन सूर्या का, इन्होंने स्थान लिया है दोस्तों, नवीन सूर्या का नाम याद रखिएगा। और भारतीय भुगतान परिषद में ये जान लीजिएगा कि यह कंपनियों के भुगतान का प्रतिनिधित्व करती है दोस्तों और भुगतान प्रणाली की यह शीर्ष संस्था है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भुगतान प्रणाली की जो है ये, ये भुगतान जो भारतीय भुगतान परिषद है, यह भारत जो कंपनियों की जो भुगतान है उसका ये प्रतिनिधित्व करती है दोस्तों। अगला है ग्यूसेप कोटे। याद रखिएगा दोस्तों, ग्यूसेप कोटे ये तिरपन वर्षीय हैं और यह इटली के जो है प्रधानमंत्री पद के की शपथ इन्होंने एक जून को ली है। ये नए इटली के प्रधानमंत्री बने हैं, तिरपन वर्षीय हैं। याद रखिएगा जो मार्च 2018 में इटली में चुनाव हुआ था दोस्तों, उसमें किसी भी पार्टी को जो है स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था, जिसकी वजह से जिसकी वजह से यानी बहुमत न मिल पाने की वजह से निर्दलीय ग्यूसेप कोटे जो है वो फाइव स्टार मूवमेंट के समर्थन से नए नई सरकार का इन्होंने गठन किया है और यह इटली के प्रधानमंत्री बने हैं दोस्तों। अगला है जीना हास्पेल। याद रखिएगा जीना हास्पेल ये अमेरिकी खुफिया एजेंसी जो सीआईए है, यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, इसका जो है ये उपनिदेशक रही थी जीना हासेप। लेकिन इसके जो निदेशक थे वो माइक पॉम्पियो, वो वो विदेश मंत्री बने दोस्तों, नियुक्त हुए विदेश मंत्री ट्रंप सरकार में। उसकी वजह से यह पद जो है ए, ए, जो इस एजेंसी का निदेशक पद जो है वो खाली रिक्त हो गया और इन्हीं को जो उपनिदेशक थी उस समय जीना हॉस्पेल, उनको जो है निदेशक बना दिया गया। याद रखिएगा दोस्तों, सी आई के सी आई ए के इकहत्तर वर्षीय इतिहास में यह पहली बार ऐसा हुआ है कि नियमित निदेशक के रूप में किसी महिला की नियुक्ति हुई है। ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इकहत्तर वर्षीय सी आई ए के इतिहास में ये पहली बार ऐसा हुआ है कि नियमित रूप से कोई निदेशक महिला है। अगला है देवजनी घोष। देवजनी घोष याद रखिएगा दोस्तों, यह इंटेल साउथ एशिया की पूर्व प्र, प्रबंध निदेशक इन देवजनी घोष जो है वो नासकाम के जो है इस समय अध्यक्ष के रूप में कार्यभार अप्रैल 2018 में संभाल लिया दोस्तों, और इस पद पर वह आर चंद्रशेखर का स्थान उन्होंने लिया है। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही रहने देते हैं। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और भी भूगोल की भी चीज़ें अभी बची हैं, कुछ पॉलिटी की भी मैटर हम देंगे और कुछ क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। कुछ जो विगत वर्षों में जो आयोग के कुछ क्वेश्चंस आए हैं डिफरेंट आयोग से, हम केवल एक ही आयोग के लेकर नहीं चलेंगे, जितने भी हिंदी भाषी जो आयोग हैं दोस्तों, जैसे हरियाणा है, उत्तराखंड है, राजस्थान है, उनके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को हम देख लेंगे। क्योंकि याद रखिएगा कि जो क्वेश्चन रिपीटिशन है आयोग का, अब वो नहीं हो रहा है, बहुत लिमिटेड हो गया है। तो दो ही चार क्वेश्चन हमको फ़ायदा मिलेगा अगर हम यूपी के दो चार साल पाँच साल के अगर क्वेश्चंस को देखते हैं। इधर जो नए परीक्षाएँ हुए हैं उसका भी हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे। तो आप अभी भी हम बोल रहे हैं कि घबराइएगा मत, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हम आपके साथ बने हुए हैं। हिस्ट्री के कुछ मुख्य चीज़ों पे हम लोग डिस्कशन कर लेंगे एक दो वीडियो पे, तो थोड़ा सा जगिए और कमेंट करिए। आप कमेंट करते नहीं हैं, किसी क्वेश्चन पे डिस्कस कर नहीं करना है, और इस पे डिस्क्राइब करिए, इसको इसको सब्सक्राइब भी करिए, इसको शेयर भी करिए, ताकि कुछ लोग बढ़ें तो हमारा भी उम्मीद बढ़े। तो ठीक है दोस्तों, जय हिंद, गुड डे, गुड नाइट।